गलवान के बाद एक बार फिर सीमा पर भारत और चीन के सैनिकों में झड़प होने की खबर सामने आई है। सेना के मुताबिक चीन के सैनिकों ने आपसी सहमति का उल्लंघन करते हुए पूर्वी लद्दाख में घुसपैठ करने की कोशिश की, जिसके बाद भारतीय सेना ने पैंगोंग एरिया में चीनी सैनिकों को घुसने से रोक दिया। ऐसे में पैंगोंग झील के पास दोनों देशों के सैनिक 29-30 अगस्त की रात को आमने सामने हो गए। आपको बता दें कि कई दौर की बातचीत के बावजूद पूर्वी लद्दाख में भारत चीन की सेनाओं के बीच तनाव कम नहीं हो रहा है। भारतीय सेना का साफ स्टैंड है कि चीन को अप्रैल से पहले वाली स्थिति बहाल करनी चाहिए। सैन्य स्तर पर बातचीत के अलावा विदेश मंत्रालय और दोनों देशों के working mechanism for consultation and coordination ने भी चर्चा की है, लेकिन धरातल पर इन वार्ताओं का कोई असर नहीं हुआ है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी।